वैसे तो Hyundai Motor और Tata ये दोनों कमपनीज एक दूसरी की रैवल कमपनी हैं आईसी इंजन कार सेगमेंट में ये दोनों कमपनीज एक दूसरे को कड़ी टक कर देती हैं लेकिन अब ये दोनों रैवल कमपनीज इंडिया में चार्जिंग इंफरस्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए एक साथ आ गई हैं दरसल Hyundai इंडिया और Tata पावर ने मिलकर कोलाबरेशन किया है जिसके तहट Hyundai इलर्षिप में Tata पावर 60 k łat का फास चार्जिंग स्टेशन इंच्टॉल करेंगे Hyundai की डिलर्षिप के अलबा Hyundai के कस्टमर के लिए Tata पावर घर में भी परसनल होम चार्जिंग इंच्टॉल करेंगे और जो Hyundai dealership का charging station होगा वो हर एक electric car के लिए open रहेगा यानि कि ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ Hyundai की car की जरुवत है आप जहें Nexon EV या MG ZS EV या और कोई भी car यूज़ करो आप इनके dealership मर अपनी car charge कर सकते हो वैसे Hyundai के इंडिया के लगभख 34 dealership में 7.2 kilowatt का AC charging point पहले सही installed है तो चलो इंडिया में charging infrastructure बिल्ड करने के लिए ये दोनों company साथ में आई हैं जो की काफी अच्छी बात है